30 नवंबर तक लें MSME Emergency Credit Line Guarantee Scheme का फाइदा सरकार ने MSME यानि सूक्ष में लगू एवं मद्देम उद्योमों के लिए शुरू की गई आपात्र रणिसूविदा Guarantee योचना अबदी बढ़ा दी है ये अबदी 30 नवंबर तक कर दी गई है योचना के तहट अभी तक 3 लाख करोड रुपे के निर्धारित लक्षे को हासिल नहीं किया जा सकता है इस कीम की अबदी 30 अक्तूबर को ही खत्म हुई थी लेकिन कारोबारियों और गैर बैंकिंग वित्य संस्थाओं की तरफ से इसे और बढ़ाने की मांग की गई थी वितमंत्री निर्मला सीता रमन ने इस योचना की घोशना मैं में की थी करोना वाइरस महामारी से बुरी तरह प्रभावित अर्थविवस्था को पट्री पलाने के प्रयास को आगे बढ़ाते हुए के इंदर सरकार ने आत्म निर्भर भारत अभियान के तहट करीब 21 लाग करोड रुपे के प्रोथसाहन पैकेज की घोशना की थी MSME को गैरेंटी मुक्त कर्ज सुविधा उपलब्द कराने के लिए ECLGS की शुरुवात की गई थी योजना अवधी का विस्तार अर्थविवस्था के विभिन क्षेत्रों को खोले जाने के मद्दनजर किया गया है जब तक की योजना के तहट 3 लाग करोड रुपे के कर्ज को मंजूरी नहीं दे दी जाती इसमें जो भी पहले होगा उस समय तक ही योजना लागू रहेगी हाला कि उमीद यही की जा रही है कि मौजूदा त्योहारी मौसम में मांग बढ़ने से योजना का लाब उठाया जा सकेगा FIDC ने इस बारे में वितमंत्री को चिठी लिखकर समय सीमा दिसंबर आखिर तक करने की मांग की थी चिठी में ये भी कहा गया था कर्स स्विक्रिती करने की तारीक दो महीने और कर्स देने की समय सीमा मार्ट 2021 तक बढ़ाई जाए लेकिन इसे सिर्फ 30 नवंबर तक ही बढ़ाया गया है स्विक्रित कर्स 31 दिसंबर तक लिया जा सकेगा एक रिपोर्ट के अनुसार अभी भी करीब 4-5 लाख लोगों ने स्कीम के बारे में पूछताच की है और अगर सरकार सभी पात्रो कैटेगरी के लिए इसका दायरा बढ़ाएगी तो उन्हें राहत मिल सकेगी